लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी को bjp नेताओं के द्वारा आतंकी कहने पर विपक्ष भड़क गया है। कांग्रेस सहित विपक्ष नेताओं ने bjp के नेताओं पर निशाना साधा। कांग्रेस नेता अजय माकन ने कहा, bjp नेता राहुल गांधी को मारने की धमकी दे रहे हैं। राहुल गांधी के परिवार ने देश के लिए कुर्बानी दी है। bjp ने भारत में राजनीति का स्तर गिरा दिया है। एक व्यक्ति ने नहीं बल्कि कई bjp नेता ने एक जैसी बात कही है। मतलब bjp के सीनियर नेता का ही आदेश होगा। राहुल गांधी मरने की धमकी से डरने वाले नहीं हैं। माकन ने आगे कहा कि bjp के सहयोगी दल के विधायक ने राहुल की जबान काटने वाले को ग्यारह लाख देने की बात कही है। इन लोगों के खिलाफ हमने पुलिस को कार्रवाई करने के बारे में कहा, चार के खिलाफ शिकायत दी है। इस मुद्दे पर शिवसेना नेता संजय राउत का भी बयान सामने आया है। राउत ने कहा कि bjp राहुल पर हमला करना चाहती है। ये लोग राहुल को आतंकी कह रहे हैं, इसके पीछे बड़ी साजिश है। सारा विपक्ष राहुल के साथ खड़ा है। bjp डर गई है, इसलिए ऐसी भाषा बोल रही है। रूस में विपक्ष को मार देते हैं और ऐसी प्रवृत्ति ये लोग भारत में लाना चाहते हैं।